हलो दोस्तों नमस्कार मैं हूँ लली तरिया टेकनिकल लाइब में आपका स्वागत है दोस्तों आज हम लोग सीखने वाले हैं अपने सिस्टम में SSD कैसे लगा है प्लस पावर केबल कैसे लगा है आप देख पा रहा है इसमें एक इनपूट है दो आउटपूट है ऐसा पाव करेंगे पावर केबल के साथ तो यह स्टार्ट करते हैं तो यह हमारा SSD है यह हमारा उसका डाटा केबल है यह हमारा पावर केबल है तो चलिए हम लोग देखते हैं किस तरह से इसको लगाया जाएगा अपने CPU में आप देख पा रहे हैं हमारे पास सिर्फ एक इस्ट्रा डाटक वो पावर केबल है इसको यदि हम इस हाड डिस्क में लगा देंगे तो हमारा जो यह SSD है यह कहीं पर लग नहीं सकता आप देख पा रहे हैं यह चोड़ा वाला है उसके अलावां यह दूसरा वाला भी चोड़ वाला है ठीक है दो साटा का देता है और दो पाटा का देता है ठीक है तो हमें यह तीसरा लगाना यानि कि इसके मदद से ठीक तो आएए इसको पहले हम लगाते हैं यह जो हमारा यह पावर केबल है इसमें हम लोग देखिए इस तरह से लगा देंगे यह हमारा फीट हो गय इस तरह से आप देख पार हैं तीनों हार्डिस्क जूड़ चुका है देखे एक तो यह लगा हुआ है यह कि इसमें से इसमें लग गया और एक यह सज्डिम लग गया ठीक है उसके बाद हम लोग आप देख पा रहा है हमारा यानी कि तीनों हार्डिस्क जूड़ चुका है फर्स्ट सेकेंड थर्ड ठीक है अब इसको फार्मेट किया जाता है ठीक है हम स्टेप बाई स्टेप आपको बताएंगे किस तरह सी ये बूट किया जाएगा और फार्मेट किया जाएगा इसमें हम लोग मेंडोट रहेंगे ठीक है तो हमारा ये सिस्टम रेडी हो चुका है उसके बाद हम लोग सिस्टम रेडी हो चुक हैं first boot पे देखिए हार Disk deriv का second boot पे धेखिए हमारा यह जो pen drive है तो हमें क्या करना होगा हमें first boot पर pen drive करना होगा और second boot hard disk करना होगा ठीक है tut हमें क्या करना हमको एक बार इन्टर करना इन्टर करने के बाद हमें usb service के सेलेक्ट कर लेना आप change हो चुका है ठीक है इसके बाद हम लोग क्या करेंगे save के लिए इसे f10 दबाएंगे अपने keyboard में f10 जैसे press करेंगे यह save के लिए ok हो जाएगा ok करते हैं यह हमारा boot menu में चला गया ठीक है अब देख पा रहा है हमारा यह system खुल रहा है अब देख पा रहा है हमारा boot से आपको बिंडो फार्मेट करना है step by step आपको हम बताते रहेंगे कि आप लोग वीडियो पर बने रहें रहे है अब देख पा रहा है कुछ इस तरह से आपको इंटरफेस देखनों को मिलेगा तो इसमें आपको कुछ चैंजिस नहीं करना है आपको एक बार इसे हैं यहां से next कर देना है next करने के बाद इस्टाल नौ पर क्लिक करना है इस पर क्लिक करने के बाद आप देख पा रहे हैं यहां पे सारा विंडों सो हो रहा है आप आपको कौन सा डालना है अब देख पार है professional है होंडेशिक है जो भी आपको यहां से window डालना है आप देख पार है यहां से बिंडोगीट सो हो रहा है थीकर 66 बिटका छॉपा यह 54 बिटका तो और पिर से नाइस्ट उसके बाद अमारे यह सोऊ हो रहा है यहां से आएंगे 이 fandom खोलेंगे यहां से अम निउ बनाते हैं है कि यहां से अप्लाई करेंगे ऑके करेंगे हमारे यह सी द्राइब यहां से हम फार्मेट करते हैं, यहенная रेडियो हो चुका है यहां से हमें नेक्ष्ट कर देना हैं जैसे नेक्ष्ट करेंगे हमारा यह विडियो लोड़िंग होना सुरू जाए कर आधा तो वीडियो पे कुछ देर तक बने रही Bel झाल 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 फिर से हमारा बिंडो खुल चुका है यह कंप्लीट इस्टॉलेशन हो रहा है लाश्ट इस्टेप है उसके बाद वीडियो पर बने रहे है फिर आगे क्या इस्टेप है हम देखने वाले हैं यह हमारा इस्टॉलेशन हो चुका है तो आप देख पा रहे हैं यहां पर अपना पीसी नेम देना है जो भी लिखना है आपको लिखे देना है यहां पर तो जैसे हम यहां अपना नेम टाइप कर दे रहा है माही स्टूदियो ठीक है उसके बाद हमें क्या करना है यहां पर नेक्स्ट कर देना है नेक्स्ट करने के बाद आप यहां से पासवर्ड अपना लगा सकते हैं और नहीं भी लगा सकते हैं जैसे हमें पासवर्ड नहीं लगाना है तो फिर से हमें यहां से नेक्स्ट कर देंगे फिर यहां पर देख पा रहे हैं यहां से अपना टाइम डेट आप सेट सेलेक्ट करेंगे जहां से आप हैं मानलीजी हम इंडिया से हैं तो यहां से आप देख पा रहे हैं यहां देला ही पर हम क्लिक करते हैं इसके बाद यहां से नेश्ट कर देते हैं यह हमारा पहला बिंडो खुल करके आ रहा है अब देख पा रहे हैं हमारा फार्मेटिंग यानि कम्पलीट हो चुका है ठीक है आपके सामने कुछ इस तरह से पहला विंडो खुल करके आएगा आप यहाँ से अपना my computer यहाँ से so the so on desktop पे कर लीजिए ठीक है तो इस तरह से आपका दिखिए विंडो खुल करके आ जाएगा आपके सामने मान लिजे आपको crack करना है तो आप यहां से हो ठीक है? जैसे यहां से हमें विंडो 7 इसी crack करना है तो यहां से one remover है हमाएंगे यानि जो इसका background है यह जो background है कभी blank ना हो बनी काला ना है ठीक है यहां यहां विंडो एक्टिवेट ना लिखे इसलिए हम यहां से इसके इसको crack कर लेंगे वांट रिभूमवद पर हम एक बार क्लिक करेंगे ठीक है आपको यहां से यस कर देना है यस करने के बाद आप देख पा रहे हैं कुछी इस तरह से आएगा आपको यहां एक बार क्लिक कर देना है फिर ओके कर देना है ठीक है कुछी इस तरह से रिष्टोर हो जाएगा यह हमारा हो चुका है complete उसके बाद ओके करते हैं यह हमारा रिष्टार्ट हो जाएगा तो इस तरह से आप अपने पीसी को फार्मेट कर सकते हैं तो दोस्तों यदि वीडियो पसंद आई है तो हमारे चैनल को सस्क्राइब कर लिजे आप तक पहुंसता रहे मैं इसी तरह का वीडियो हमेशा लाता रहता हूं